नमस्वार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है दोस्वों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 18 और उन्हें श्मार्च के आपके राशी के महा राशी फल के बारे में सबसे पहले दोस्वों जिनका भी यश्मे बर्ति दे है या फिर अन्यवन्शरी है आप शबी को मैरत रपशे देर शारे शुब काम नाई आप दिन दुगनी रात चोगनी तरिके करें तो आई दोस्वों के शाथ बात करते हैं यश्मे गरहों के तदिक यश्मे क्या क्या योग बनेंगे और इन शबी का शराब की राशी पर क्या होगा किन किन चीज़ां को लिकर यश्मे आपको साओन रेना होगा और आकिर कौन कौन शेकारी आपके लिए बागी शारे होगे दोस्वों यश्मे आपका लबलाइब के शरहेगा स्वास्त के सरहीगा, के रिट के शरहीगा दोस्तों इनने दो दूनों में आपका पारवलिक जोन के शरहीगा आरते जिती और धन को लेकर इस दियां केश उतल होंगे इन्हें शबी की महत्ता पूर्चान करोड़ेंगे तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ही मिश्णा करें और शुरू से लेकर अंतर तक जरूर देखें दोस्तों वीडियो के इंद में बहुत यह चुपाय दिये गए हैं जिनिया आप करके इंदनों को और भी ज़्यादा लावकारी बना पाएंगे और लेक गरहों के बारे में दोस्तों द्यान रहें आप राहु कलकिशमय में कोई पिशुब और महत्पुन काने को भूल जे भी ना करें और दोस्तों इस दिन चन्रमा करने राशी पर शुब्योग रहेगा राहु कलकिशमय दिन शुबा के दोस्तों बात करते हैं तो दोस्तों याश्रम में सोच बहुत ही शकात्मद रहेगी लेग निरले शही सावित होंगे शत्रू कि नहीं पाएंगे बिदेसों से लाव या फिर बिदेसी यात्रा का परवल योग है दोस्तों धार्मिक यात्रा या फिर आपके माध्यम से कोई धार्मिक कार्य यश में पूर्ण होगा जमिन जायदात के मावों में यश में आपको शफलता मिलेगी इसमीर नेगेटिव की बात करेंा तो अगर आप छात रहें, तो दोस्तों आपको मेहनत करने के लिए तयार रहना चाहिए, क्य mapa क्योंकि शनी आपके अभ्यास अस्थान में है, दोस्तों भाहि भेहनों का शयोग तो मिले गा ही, प्रतु विवाद भी शंभाव है, विसेस कर बड़े भाईशे शंतान और गर्वती माईलाओं के लिए यश में थोड़ा पर्तिकूल रहेगा वह दोस्तों इन दिनों में आपको पैस्तिती से लड़ना भी पड़ सकता है दूसरे की मदद करें शला भी दें लेकिन किसी भी इस्तिती को इस तरह आने नो दें जिसमें आपको उचित नौल लगे तो उचित टालने की यश में आप प्रयाश करें वह दोस्तों इन दिनों में अगर आपकी करियर को लेकर बात करें तो दोस्तों यश में करियर में आपको कुछ लाब मिलने के प्रस्तियों का निर्मान हो सकता है दोस्तों यश में यदि कारवार विस्तार गती पगड़ने लगे तो दोस्तों आपको तुछ सहास एवंग किसी को धन उदार देने से बचना चाहिए अनिता आप लाप से वंचित रह सकती हैं दोस्तों यश्च में आपकी लव लाइफ को लेकर बात करें तो दोस्तों आपकी जिवसाती से आपके संबंद का आवश्चकता होगी दोस्तों यश्च में रीस्तों के लिए जिस्त सकार्तमक भी रहेगा आपको शाती की साथ अपने भावनाओं को सेर करने का शमि मिलेगा दोस्तों आपने शाधी केसा विनमंडर वयवारई करें अपने वाने पर यश में मदुता लाएं इसे दोस्तों आपका प्रेम जिवन और भी सकार्मक दिश्टी के और बढ़ेगा वह दोस्तों हेल्थ को लेकर अगर बात करें तो यश में पाचन तंतर से जुड़ी कुछ समस्या हो सकती है लिक्विड डाइट ज़ादा ले दोस्तों यश में आपको स्वास के मोर्चे पर किसी भी बड़ी दिकत का समरा नहीं करना पड़ेगा दोस्तों यश में आपकी जोन में कुछ अलग और असाधारन करके बताने के चाफ परवल बनेगी दोस्तों यश में पूरे आपका जो मूड है बहुत ही अच्छे तिरके से काम करेगा दोस्तों आपका उच्छा यश में आपको सफलता का सोपान पार कराएगा गर आपके पक्ष में हैं इसलिए दोस्तों यश्व में चुनोती शुकार करने से इंकार नो करने के लिए गनेश जी कहते हैं वह दोस्तों यश्व में आपकी वित्तिति यानि धन को लेकर बात करें तो दोस्तों यश्व में कारियाले में कारी को शमालने में आपके दोवरा दिखाए गई अधबुत प्रदिभा की शहर नहों सकती है कारियों को परतिबंद करने के मामलों में आप माहिर रहेंगे दोस्तों यस्ट mean हलाकि गनेश जी का सुझाव है ति कि आपको निढ़ले लेने लेने के दौरां शबी नफह नुक्सान को ध्यान में रखना चाहिए दोस्तों यश्च में आपकी पारिवनेक जीवन की बात करेंगे तो दोस्तों यश्च में आप सांती पुर्ण जगहों में साम बिताने का निश्य करेंगे किसी एकांक जगह पर अपने प्यरी के शाथ शमे बिताना अनन्द या अनुभती होगी एक समान जिस से पूर्ण साम आप दोनों को एक दूसरे के करीब लाएगी गिनेश जी का विश्वास है तो दोस्तों यश्च में अगर आपकी अर्थ वयुस्ता की बात करें यानि आर्थिक इस्तिति की तो दोस्तों यश्च में कुछ भी समझोता किये बीना धन की सायता से अपने जीवन के अस्तर को बनाई रखने में आप यश्च में सच्चम होंगे आपको अधिक धन अर्जित करने के लिए गरफ प्रेडित भी करेंगे कड़ी मेंनत की काम किये भी ना आप यश्च में थकान मुसुस कर सकते हैं दोस्तों यश्च में अच्छा भोजन खाएं अच्ची तरह सोयें और अपनी उर्जा के अस्तर को बनाई रखने के लिए गहराई से सांस लें अपने शरीर पर हावस्यक बोज डालने से यश्च में बचें शरीर को तरवताजा रखने के लिए बस आराम करिए दोस्तों यश्च में आप सांत और तनाव रहित रहें इसा लगता है कि आप चानते हैं कि लोग आपसे क्या चाहते हैं लेकिन यश्च में अपने खर्चों को बहुत ज़दा बढ़ाने से आप बचें दोस्तों बहानकाश ने आपको प्रुचाहन देगा लेकिन छोटी मोटी बातों पर आपक होने से यश्च में आप बचें क्योंकि इससे आपके हितों को नुकसान पहुचेगा दोस्तों असानक किसी से रोमेंटिक मोलकात हो सकती है अपनी कारिक उसलता बढ़ाने के लिए नई तकनिकी का शाहरा लें दोस्तों आपके शेली और काम करने का नया अंदाज उन लोगों में दिलचजबी पैदा करेगा जो आप पर नईदिकी से गौर करते हैं दोस्तों यश्मी प्रोपकार और समाजी कारे आपको आकर्षित करेंगे अगर आप एसे अच्छे कामों में थोड़ा शमय लगाएं तो कापी शकार्पक बदलाव ला सकते हैं यह दिन आपकी जिवन साथी का बहतरीन पहलू आपको दिखाने वाला है दोस्तों यश्मी अपने आर्थिक सिथी बहतर बनाई रखने के लिए आप नाने से पहले नाभी में तेल लगाकर फिर से पूरे शरीर में तेल लगाकर असनान करें इसे दोस्तों आपका आर्थिक सिथी और भी बहतर होगा दोस्तों यश में आपको कौन से उपाय को करना चाहिए दोस्तों आप पेशे बचाने के पख्ष में हैं और अधिक शदिक धन कमाने के बाद भी कुछ बचा नहीं पा रहे हैं और घर में बरकत नहीं हो रहे हैं तो दोस्तों पेशे कब आती हैं और पेशे कब चरे जाती हैं कोई भी इनका हिशाब नहीं तो दोस्तों यश में आपको इन उपाय को जरू आजमाना चाहिए जिया दोस्तों आपको बदा दे कि मंगलवार के दिन लाल चंदन लाल गुलाब के फूल तता रोली ले इन शब चीजों को लाल कपड़े में बांद कर एक शप्ता के लिए मनुकामनाई धेरे धेर पूर्ण होने लगेंगी दोस्तों ये नुपायों को यश में शुरू करेंगे आपके लिए बहुत ज़्यादा भागी शले होंगे और शाधी दोस्तों और एशी अधिक जानकार्यों के लिए आप मारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें शाथी विए को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद